विटैमिन का फिसाद इंपॉर्टन टॉपिक है साइंस का अगर आप किसी भी एक्जाम की तियारी कर रहे हो तो फैंट्स हो सभी कोशन जो आपके एक्जाम के लिए इस वीडियो में लेक रहा हूं तो आप इस वीडियो को स्टार्टिंग सेंड तक जरूर देखना और वीड इस वीडियो में लेक रहा हूं यह कोशन इतने जादा इंपॉर्टन रहने वाले अगर आपने विटैमिन के सभी कोशन मेरी वीडियो से पढ़ लेए आपको इस टॉपिक से जातर कोशन मेरी वीडियो से ही मिलेंगे आपके लिए सारे कोशन सेलेक्टिड लिए हैं स्किप्शन जरूर चेक कर लेना वहां पर आपका 80-90% जो सिलेबस है जीके का और साइंस का वह कंप्लीट करवा दिया तो वह सभी वीडियो साब ज़रूर देख लेना एक्जाम में आपको बहुत आप मिलेगी स्टार्ट कर रहे हैं पहले कोशन से फर्स्ट कोशन है विट जो इसका एक्चल वर्ड वोह है विटामिना यहां पलेगाता हूं जिसे की सी फंग जो साइंटिस्ट है इन्हों ने दिया था नेक्स्टप्धवाट इस कॉज इस की स्टडी को हम क्या बोलते हैं तो आंसर है विटामिनियोलाजी जो होता है यह वीटामिन की स्टडी को ब लड में, फ्रिंस, मोस्ट इंपॉर्टन कोशन है, हर साल एक्जाम में रेपीट होता है, नेक्स्ट है, यह कोशन भी इंपॉर्टन है, विच विटामिन इस लॉस्ट वेन पील्ड वेजिटेबल आर वास्ट, इस लॉस्ट वेजिटेबल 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 वेजिट soluble vitamin है इसके लिए एक trick है मैंने आपको बताए vitamin B जो है और vitamin C है ये water soluble होते हैं आपको ABC याद करनी है ठीक है A के बाद B आता है और C आता है एक को भूल जाओ जो B और C है ये water soluble vitamin है ठीक है अगला कोशन है इसके लिए मेरे पास trick है है कि आपके लिए एक्जाम में questions पूछे जाएंगे, आपको option देंगे, बताएंगे, पूछेंगे, बताओ, कौन सा vitamin water soluble है, कौन सा vitamin fat soluble है, तो आपको यह याद रहेगा, KEDA और यह BC, तो आप बता दोगों कि fat soluble कौन सा है, विटामिन, और water soluble कौन सा vitamin है, what is the chemical name of vitamin A, जो vitamin A है, इसका chemical name क्या ह है, तो answer है, जो retinol है, यह vitamin A का chemical name है, next question है, name the scientist who given the word vitamin, friends, वो कौन से scientist है, जिन्हों ने vitamin word दिया था, तो answer है, जो C funk, जो scientist है, इन्हों ने, जो vitamin word दिया था, friends, आप से गर यह पूछा जाए, कि who is called as, who is regarded as father of vitamin, vitamin के father, यानि विटामिन के जनक इनको माना जाता है, तो आपका answer तब भी होगा C funk, यह दोनों question exam में पूछे गए है, अगला question भी, friends, हर साल exam में repeat होता है, name the vitamin in which cobalt found, friends, वो कौन सा vitamin है, जिसमें cobalt पाया जाता है, तो answer है, जो vitamin B12 है, इस vitamin में cobalt पाया जाता है, friends, अगर हम बात करें cobalt की, इसका symbol होता है CO, friends, अगर आपको मेरी ये video पस chemical name of vitamin B12 है, जो vitamin है B12, इसका chemical name क्या है, तो answer है, जो sinocoblamine है, ये vitamin B12 का chemical name है, next question है, which vitamin is also called as beauty vitamin, friends, वो कौन सा vitamin है, जिसे की beauty vitamin के नाम से भी जाना जाता है, तो answer है, जो vitamin E है, इस vitamin को beauty vitamin के नाम से भी जाना जाता है, next question है, night blindness is caused by due to lack of which vitamin जो night blindness की बिमारी है यह किस vitamin की कमी के कारण होता है तो answer है जो vitamin A है vitamin A की कमी के कारण night blindness बिमारी होता है next question है anemia diseases is caused by due to lack of which vitamin जो anemia की बिमारी है यह किस vitamin की कमी के कारण होता है तो answer है vitamin B12 की कमी के कारण जो anemia diseases है यह होता है एक्जाम में कई बार पुछा गया, ये सारे कोशन ना most important है, मतलब 50 से ज़्यादा बार repeat होए है हर एक्जाम में, तो एक एक कोशन आपके लिए बहुत ज़्यादा important है, रट लेना एक्जाम से पहले आप, Whenever the rich source of vitamin D is, इस्विटामीन D है किसमें पाएंजाता है, तो आंसर एजो sunlight होता है इसमें vitamin D सब से ज़्यादा पाएंजाता है, इस्विटामीन D का, на और पुंड विटामीन A का, The weiß-ए इस्विटामीन A का विटामीन क्या है, तो आंसर है जो wratine-роap, यह बिमारी विटामिन एक ही कमी से होता है next question है what is the other name of diseases night blindness जो night blindness बिमारी है इसको दूसरा नाम क्या है तो answer है night blindness जो है यह night blindness बिमारी का दूसरा नाम है friends अगर हम बात करें night blindness मैंने आपको अपरी बता है यह विटामिन एक ही कमी से होता है next है name the vitamins which is also called as anti-cancer vitamin वै कौन सा vitamin है जिसे की anti-cancer vitamin के नाम से भी जाना जाता है तो answer है जो vitamin A है इस vitamin को anti-cancer vitamin के नाम से भी जाना जाता है name the vitamin which is also called as anti-infection vitamin वै कौन सा vitamin है जिसे की anti-infection vitamin के नाम से भी जाना जाता है nex question है name the vitamin which produces pigments for eye, वोख ब condemn society करता है , जो हमेस्ट कर दूशोज है , जो क्या हमारे आँकों के लिए pigments produce करता है , या निकि का दूशन है , जो क्अधा we take Min이ana, यहक्षिद करता है , गा हमारे रांकों के लिए पिक्नोह, पिक्मेंच न?", तो आपके लिए consequence करता है या जितलो जो ऑस्टो मलेशिया बिमारी है यह किस विटामिन की कमी के कारण होता है तो आंसर है विटामिन D की कमी के कारण ऑस्टो मलेशिया बिमारी जो होता है नेक्स्ट है नेम दा विटामिन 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 के नाम से भी जाना जाता है तो आंसर है जो विटामिन डी है इस विटामिन को संशाइन विटामिन के नाम से भी जाना जाता है नेक्स्ट कोशन है हमारा Name the vitamin which is formed in human skin कौन सा vitamin है जो की human skin में पाये जाता है तो answer है vitamin D vitamin D जो है वो human skin में पाये जाता है Name the diseases which is caused by deficiency of vitamin B और vitamin B1 जो vitamin B है जिसे की vitamin B1 भी बोलते है इसकी कमी से कौन सी बिमारी होती है तो answer है जो vitamin जो बिमारी है बिमारी जो है वो vitamin B या बिमारी बिमारी की कारण होता है आपने B से याद रखना है बैरी बैरी ठीक है next है What is the chemical name of vitamin B2 जो vitamin B2 है इसका chemical name क्या है तो answer है जो राइवो फ्लेवीन है ये chemical name है vitamin B2 का most important question है देखो जो vitamin जो questions है इसमें जो chemical name हो गया deficiency वाला जो जितने भी questions हो गया ये आप अच्छे से रट लेना exam में आपको बहुत help मिलेगी फ्रेंस मैं आपको बता दू इस video मैं आपको 50 questions करवाने वाला हूँ vitamin के most important जब आपके 50 questions complete हो जाएंगे मैं आपको यही question एक बार फिर से revise भी करवाने बारा हूँ ताकि friends आपको सभी के सभी questions इसी video में हमेशा के लिए याद हो जाएंगे आपको नोर सबनाने की जरूरत ना पड़ेगा जब मैं आपको 50 questions करवा दूँगा revise भी करवा दूँगा उसके बाद आपके लिए मैंने 5 questions का test रखा है आपने यह test जरूर attempt करना है और आपना answer मुझे कमेंटर के जरूर देना है ठीक है रिकेट्स disease is caused by due to deficiency of which vitamin फिर जो रिकेट्स बिमारी है यह किस बिटामिन की कमी के कारण होता है रिकेट्स बिमारी है विटामिन D की कमी से हो रही है तो फिर्ट्स आपने एक book सुनी होगी math की आती थी RD Sharma आपको इस RD Sharma वाली जो book है उससे कुछ मतलब नहीं रखना बस आपको यह water याद रखना है RD फिर्ट्स बिमारी जो है वो विटामिन D की कमी के कारण हो रहा है नेक्स्ट कॉशन है Name the richest source of vitamin A विटामिन A है यह सबसे ज़्यादा किसमें पाए जाता है तो आंसर है जो carrot जिसे कि हम गाचर भी बोलते हैं इसमें सबसे ज़्यादा पाए जाता है विटामिन A नेक्स्ट है Cracks in the skin at the corners of mouth is due to deficiency of which vitamin Friends, आप यह देखते हो कि जो मतलब आपका जो माउथ है ठीक है या आपकी जो lips है वो side-side जा फटनी शुरू हो जाते है या आपका जो skin है फटनी शुरू हो जाते है वो किस की कमी के कारण होता है आपकी जो vitamin B2 है विटामिन B2 की कमी के कारण जो हमारे skins होते हैं वो फटने लग जाते हैं या इसमें crack आजाता है नेक्स्ट है प्लैगरा डिजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजी which is the chemical name of type vitamin B of B2 का what is the chemical name of nil-b3 **** vitamin B3 what is the chemical name of nil-b3 this chemical name of nil-b3 until 있어 we have a drink anti- recognise i need to remember with respectedniacin as E الس System Yates Vitaimius x what is the chemical name of vitamin B Abs these responsible name of B 자료 जो folic acid है यह vitamin B10 का chemical name है next question है what is the chemical name of vitamin K जो vitamin K है इसका chemical name क्या है तो इसका दो chemical name है दोनों आपको याद रखने है दोनों option में पूछा गए है पहला है phylo-cunein दूसरा है mina-cuneons ठीक है दोनों आपको याद रखना है यह दोनों chemical name है vitamin K के softening of bones in a children is due to deficiency of which vitamin जो bones का soft हो जाना बच्चों में यह किस vitamin की कमी के कारण होता है तो answer है vitamin D की कमी के कारण जो bones होते हैं बच्चों के वो soft हो जाते है next है what is the chemical name of vitamin B और vitamin B1 मैंने आपको उपर बताया था कि जो vitamin B है या vitamin B1 है इसकी कमी के कारण कोंसे बिमारी होती है berry berry होता है ठीक है यह तो इसकी कमी से होता है अभी हम सब कोश्चों ने बुच्छा गया था कि जो chemical name क्या होता है vitamin B का या vitamin B1 का तो आपको बताना थाइमीन जो है यह chemical name है vitamin B का या बूलो vitamin B1 का next है और बिमारी होती है अगर हम polished rice गाते है question यह कहा है कि हम कभी भी polished rice खाते है उससे कों सी बिमारी होती है तो answer है जो berry berry बिमारी है यह polished rice खाने से होती है next है what element does not give any energy to our defense वो कोंसा element है जो हमारी body को कोई energy नहीं देता तो answer है जो vitamin है इससे हमें कोई energy नहीं मिलते next है आमला is a rich source of which vitamin जो आमला है इसमें सबसे ज़्यादा क्या पाई जाता है तो answer है vitamin C पाई जाता है आमला में next है bleeding of gums is due to lack of which vitamins जो हमारे gums से जो खून आना मतलब हमारे जो मसूड़े होते हैं दात के उपर इनसे जो खून आता है किस विटामिन की कमी कारण होता है तो answer है vitamin C की कमी के कारण जो हमारे gums होते हैं उनमें खून आना शुरू हो जाता है in human body vitamin store at हमारी body में जो vitamin है कहां पर store होते हैं तो answer है ये liver में store होते है next question है fish liver is research source of which vitamin fish का जो liver होता है उसमें सबसे ज़्यादा कौन सा vitamin पाए जाता है तो answer है vitamin D और vitamin A जो है जो fish का जो liver होता है उसमें पाए जाता है next question है what is the main function of vitamin vitamin का main function क्या होता है act as essential nutrients because acting in concert they perform hundreds of roles in the body they help shore up bones, heels, wounds and bolster your immune system मतलब हमारे immune system को ये strong करता है जो हमारे घाओं होता है उनको भरने में मदद करता है और हमारे जो हडियां होती है उनको मजबूत बनाता है next question है name the vitamin which destroy the harmful and toxic chemicals in human body कौन सा vitamin है जो हमारी body के अंदर जितने भी harmful or toxic chemicals होते है उनको खतम करता है उनको destroy करता है तो answer है जो vitamin E है ये हमारी body के अंदर जितने भी toxic chemicals होते है और harmful chemicals होते है उनको destroy करता है important question है next question है what is the chemical name of vitamin B7 vitamin B7 का chemical name क्या होता है तो answer है जो biotene है ये B7 का chemical name होता है name the vitamin which protects human body from peristasia friends वह कौन सा vitamin है जो हमारी body को peristasia बिमारी से बचाता है तो answer है vitamin B5 and last question of this video name the vitamin which helps in cure of Alzheimer diseases friends वह कौन सा vitamin है जो Alzheimer diseases से यार रवी next question है name the vitamin which helps in cure of Alzheimer diseases Alzheimer's बिमारी को ठी करने के लिए कौन सा vitamin helpful होता है तो answer है vitamin B12 friends मैंने आपको ये 50 questions करवा दिये उम्मीद करता हूँ मैंने आपको ये 50 questions करवा दिये friends मैंने आपको बताया था कि जब मैं आपको 50 questions करवा दूँगा उसके बद मैं आपको ये ही question एक बद फिर से revise भी करवाने वाला हूँ ताकि friends आपको सभी के-सभी questions इसी वीडियो में हमेशे के लिए याद हो जाएं तो friends है एक बद हम पना revision start कर लेते हैं इसी बद मैं आपको बतात हूँ जब revision करवा दूँगा उसके बद आपकी आपकी वने test भी रखा वाई ये 5 questions का तो आपने इनका answer मुझे कमेंटर के जरूर देना है start कर लेते हैं मारे revision और friends ये GK को याद करने का सबसे best तरीका है first question amara vitamin word is derived from which language so you answer a latin word name the what is called a study of vitamins right answer is vitaminology name the vitamin which helps in clotting of blood right answer is vitamin k which vitamin is lost when peeled vegetables are washed right answer is vitamin c name the vitamin which prevent the infection in human body right answer is vitamin a name that two classification of vitamins right answer is water soluble vitamins fat soluble vitamins name the water soluble vitamin right answer is vitamin b and vitamin c name the fat soluble vitamins right answer is vitamin k vitamin e vitamin d vitamin a what is the chemical name of vitamin a right answer is retinol name the scientist who given the word वितमिन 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 वितमि right answer is vitamin B12. Richest source of vitamin D is right answer is sunlight. What is the chemical name of vitamin A right answer is retinol. Name the disease which is caused by lack of vitamin A right answer is night blindness. What is the other name of disease night blindness right answer is necrotolopia. Name the vitamins which is also called as anti-cancer vitamin right answer is vitamin A. Name the vitamin which is also called as anti-infection vitamin right answer is vitamin A. Name the vitamin which produces pigments for eye right answer is vitamin A. Osteomalacia disease is caused by due to lack of which vitamins right answer is vitamin D. Name the vitamin which is also called as sunshine vitamin right answer is vitamin D. Name the vitamin which is formed in human skin right answer is vitamin D. name the disease which is caused by deficiency of vitamin b or vitamin b1 right answer is berry berry what is the chemical name of vitamin b2 right answer is riboflavin ricketts disease is caused by due to deficiency of which vitamin right answer is vitamin d name the richest source of vitamin a right answer is carrot cracks in the skin at the corners of mouth is due to deficiency of which vitamin right answer is vitamin b2 plagiar disease is caused by due to lack of which vitamin right answer is vitamin b3 what is the chemical name of vitamin b6 right answer is pyridoxine what is the chemical name of vitamin b5 right answer is pantothenic acid what is the chemical name of vitamin b3 right answer is niacinic nicotinic acid what is the chemical name of vitamin b10 right answer is folic acid what is the chemical name of vitamin k right answer is phyloquinone and menaquinones softening of bones in in children is due to deficiency of which vitamin right answer is vitamin d what is the chemical name of vitamin b1 right answer is thiamine pelligra disease is caused by deficiency of which vitamin right answer is vitamin b3 eating of polished rice causes which diseases right answer is beriberi what element does not gives energy to body right answer is vitamin amla is rich source of which vitamin right answer is vitamin c bleeding of gums is due to lack of which vitamins right answer is vitamin c in human body vitamin stores at right answer is liver fish liver is research source of which vitamin right answer is vitamin d or vitamin a what is the main function of vitamin right answer is act as essential nutrients because acting in concert they perform hundreds of roles in the body they help shore up bones heal wounds and bolster your immune system name the vitamin which destroy the harmful and toxic chemical in human body right answers vitamin a vitamin e what is the chemical name of vitamin b7 right answer is biotin name the vitamin which protects human body from paristhasia right answer is vitamin b5 and our last question of this video name the vitamin which helps in cure of alzheimer diseases right answer is vitamin b12 friends मैंने आपको ये 50 questions करवाई उसके बाद मैंने आपको ये 50 questions करवाई उसके बाद मैंने आपको ये 50 questions एक बार फिर से रिवाइस भी करवा दिया उमीद करता हूँ आपको सभी के सभी के अच्छे से समझ आगे होंगे और याद भी हो गए होंगे इसी वीडियो में मैंने आपको बदाया था कि जब मैं आपको 50 questions करवादूंगा रिवाइस भी करवादूंगा उसके बाद मैंने आपके लिए ये पांच questions का test टेस्ट तो आपने मुझे इन पांचों का अंसर कमेंटर के जरूर देना है इससे आपके नौलेग चक हो जागी या जो मैंने आपको पड़ा है वो रिवाइस भी हो जाएगा तो आपने टेस्ट जरूर अटेंट करना है और मैं आपको बता तो आप जो मुझे अपना पांचों का अंसर मुझे कमेंटर के जरूर देना है उमीद करता हूं आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजे ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आपके फोन पर सबसे पहले मिल जा अगर आपने मैस और इसनिंग उससे बढ़ लिए अपको इतनी शॉर्टी देता हूं ना आपको किसी कोचिंग सेंटर को जाने की जरूत पड़ेगी और ना आपको दिली जाके कोचिंग करने की जरूत पड़ेगी बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल का पढ़ाया गया बहुत जरूर कर लेना और आप मुझसे Facebook पे Instagram पे टेलिग्राम पे जोड सकते हो फिंस वह है Ravi Study IQ G के नाम से उमीद करते हूं फिंस आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी फिंस वीडियो पसंद आई तो वीडियो को ज्यादा आप शेयर जरूर करना अपने family में अपने friend circle में और आप कोई भी जो group यूज़ करते हो Facebook का या Facebook का इंस्टा या Telegram का या फिर WhatsApp का वहाँ पे आप ज्यादा दाजन को शेयर कर दीजिए ठीक है friends तो friends अब हम मिलते हैं next वीडियो में thank you and wish you all the best झाल